ये डायबिटीज़ सीरीज़ का चौथा और आखिरी वीडियो है। इसके पहले के एपिसोड्स में आपने देखा डायबिटीज़ टाइप वन और टाइप टू के बारे में। आज हम बात करेंगे जेस्टेशनल डायबिटीज़ के बारे में। जेस्टेशनल डायबिटीज़ एक टेम्परेरी बीमारी है जो महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान हो जाती है और डिलीवरी के बाद और नॉर्मली अपने आप ठीक हो जाती है। तो ऐसे कोई ख़ास बीमारी नहीं है, टेम्परेरी है, लेकिन फिर भी कोई भी बीमारी ठीक नहीं होती है। और अच्छा तो यह है कि हम उसका पहले से ही बचाव कर लें और अगर बचाव नहीं कर सके हैं तो उसको ठीक तरीके से मैनेज कर लें। तो पहले हम नज़र डाल लेते हैं कि जेस्टेशनल डायबिटीज़ से क्या प्रॉब्लम होती है। तो देखिए, जेस्टेशनल डायबिटीज़ से आपको डायरेक्टली प्रॉब्लम नहीं है उस मोमेंट में, लेकिन कुछ सेकेंडरी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं आपको भी और बच्चे को भी और प्रेगनेंसी को भी, वो एक इशू है। जैसे कि पहली प्रॉब्लम यह है कि डिलीवरी में कॉम्प्लिकेशंस आ सकते हैं, कई दफ़ा थोड़ा फ्लूइड ज़्यादा हो जाता है या डिलीवरी जल्दी भी हो सकती है। दूसरा प्रॉब्लम यह है आ, कि आप जब दोबारा प्रेग्नेंट होंगी तो फिर से जेस्टेशनल डायबिटीज़ होगी। तीसरी प्रॉब्लम यह है कि आपको आगे चल के टाइप टू डायबिटीज़ होने की संभावना बन जाती है। और चौथी प्रॉब्लम यह है कि बच्चे को भी थोड़े बहुत चांसेस हो जाते हैं कि उसको भी डायबिटीज़, खासतौर से टाइप वन डायबिटीज़ कभी हो। वैसे बहुत ज़्यादा एविडेंस नहीं है, लेकिन थोड़े बहुत चांसेस होते हैं। तो इनसे बचना चाहिए। और हम ज़रा गौर कर लें कि ये हो क्यों सकता है। तो इसके होने के दो मेन रीज़न हैं। अब पहला रीज़न ये है कि अगर आपके पेरेंट्स या ग्रैंड पेरेंट्स में किसी को टाइप टू डायबिटीज़ है, और दूसरा रीज़न ये है कि अगर आपका वेट ज़्यादा है, तो आप देख लें कि अगर आपकी फैमिली हिस्ट्री में डायबिटीज़ है तो अपना वेट ज़रूर फिट रखें। और सबसे बढ़िया वेट होता है बीएमआई जब 20 से 22 के बीच में हो। बल्कि मैं तो सलाह दूं कि अगर आपकी फैमिली में डायबिटिक हिस्ट्री नहीं है तो भी प्रेगनेंसी प्लान करने के पहले, कंसीव करने के पहले अपना वज़न 20 से 22 बीएमआई में ले आएं। अब ये वज़न कैसे ले आएं, तो इसके लिए हम ऑलरेडी एक वीडियो कर चुके हैं आइडियल बॉडी वेट के नाम से। तो अगर आपने नहीं देखा है तो आप उसको देख लें और इस बीएमआई में अपना वज़न लेके आएं। अब मान लीजिए कि आप ऑलरेडी कंसीव कर चुके हैं और आपको जेस्टेशनल डायबिटीज़ डिटेक्ट हुई है। अगर डिटेक्ट नहीं हुई है तो भी ब्लड ग्लूकोज टेस्ट करा लेना चाहिए, अननोन नहीं रहना चाहिए। लेकिन मान लीजिए कि डिटेक्ट होती है तो डिटेक्ट होने में आप दो अप्रोचेज होती हैं कि एक तो आप डाइट और फिजिकल एक्टिविटीज़ से अपना ब्लड शुगर लेवल मेंटेन करें और दूसरा होता है कि मेडिसिन से करें। तो आइडियली तो ये होगा कि मेडिसिन अवॉइड करें, क्योंकि आपकी मेडिसिन्स आपके फीटस पे भी असर डालेंगी, बच्चे पे भी कुछ ना कुछ असर जाएगा। तो प्रेगनेंसी में जितना ज़्यादा संभव हो मेडिसिन्स अवॉइड करना चाहिए, एक रूल ऑफ थंब होता है।
आ, तो डाइट से और फिजिकल एक्टिविटी से ही मैनेज करने की कोशिश करें। लेकिन हाँ, ऑफ कोर्स ये जो भी करना है आपको डॉक्टर की सलाह से ही करना है और जैसा डॉक्टर सजेस्ट करें आपको आप वैसे करें।